हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। उत्तर प्रदेश scholarship में एक और नया ड्रामा शुरू हो गया। ड्रामा शुरू ये हो गया कि अभी स्टेटस चेंज हुआ है और स्टेटस में बच्चों का ये लिख के आ रहा है, कुछ बच्चों का लिख के आ रहा है कि beneficiary created based on account but U I D is invalid, ठीक है। साथ ही साथ बच्चों का ये लिख के आ रहा है कि इन्वॉल्वमेंट नंबर मिसमैच। मैं एक रिक्वेस्ट कर दूँ, देखो इसका सॉल्यूशन मुझे नहीं पता, इसका आंसर मुझे नहीं पता, क्योंकि ये स्टेटस अभी अपडेट हुआ है और ये अभी ऐसा क्यों आ रहा है, कल मैं खुद समाज कल्याण जाके बात करूंगा इस मसले पे। और मैं स्पेशली रिक्वेस्ट कर रहा हूँ अवध विश्वविद्यालय के second year, B Ed second year वाले बच्चों को, क्योंकि जहाँ तक मैंने चेक किया है, ट्रस्ट मी, मैंने कम से कम बीस पच्चीस बच्चों का चेक किया और सबका यही आ रहा है कि enrolment number not miss match. Specially Awadh university B Ed second year की बात कर रहा हूँ। इवन बच्चों ने यू आई एन भरा है और ख़ुद यूनिवर्सिटी ने कहा था you I N, U I N वालों का भी यही आ रहा है, रोल नंबर वालों का भी यही आ रहा है, और जिसने लास्ट ईयर का you enrolment number डाला था उसका भी यही आ रहा है। तो ये क्या तमाशा है, आखिर यूनिवर्सिटीज़ ने कौन सा रोल नंबर और कौन सा enrolment enrolment number UP scholarship portal को सबमिट किया है कि सारे बच्चों का यही आ रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको आंसर्स नहीं बता रहा हूँ, मैं बस ये बता रहा हूँ कि स्टेटस चेंज हुआ है और बच्चों का ये लिख के आ रहा है। अवध विश्वविद्यालय के लगभग सारे बच्चे, बीएड सेकेंड ईयर की बात कर रहा हूँ, क्योंकि बीएड फर्स्ट ईयर वालों को तो पहले ही वेरीफाई हो चुका था, बीएड सेकेंड ईयर जिन्होंने नॉट रिजल्ट नॉट डिक्लेयर करके भरा था, मोस्टली मोस्टली नाइन्टी परसेंट, इवन मैंने जिनको भी देखा है, जिसका भी मैंने जाना है, उन सबका यही स्टेटस आ रहा है कि enrolment roll number not match with university uploaded data. पता नहीं यूनिवर्सिटी ने कौन अपलोडेड डाटा है। तो इस, इस मैं एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ specially Awadh university B Ed second year के बच्चों से कि क्या आपका इसके अलावा भी कुछ और दिखा रहा है, क्या आपका इसके अलावा भी कुछ और दिखा रहा है? B Ed second year Awadh university की मैं बात कर रहा हूँ, या फिर वो सारे बच्चे जिन्होंने रिजल्ट नॉट डिक्लेयर रखा था, रिजल्ट नॉट डिक्लेयर रखा था, क्या आपका इसके अलावा भी कुछ आ रहा है? फिर बात करी जाएगी, यूनिवर्सिटी में भी बात की जाएगी, समाज कल्याण से भी बात की जाएगी और साथ ही साथ कॉलेज में भी जाके बात किया जाएगा, क्योंकि ये क्या ड्रामा है भैया, क्योंकि सारे बच्चों ने सही भरा है, इन्वॉल्वमेंट नंबर ही भरा है और अवध यूनिवर्सिटी में इन्वॉल्वमेंट की जगह यू आई एन भरा जाता है, सबका यही आ रहा है, सबका ही यही आ रहा है। तो बस आप एक मुझे छोटी सी जानकारी दें ताकि मुझे कम से कम पता तो चले कि कितने बच्चों को ऐसी समस्याएँ आ रही है, फिर इसके बाद बात की जाएगी। तो प्लीज़ आप प्लीज़ देखिए इसका आंसर्स मैं मैं कह, पहले ही शुरू में कहता रहा हूँ कि ये क्यों है और ये कैसे ठीक होगा, ये मैं अभी नहीं बता सकता क्योंकि ये चीज़ें अभी तुरंत अपडेट हुई हैं। अब मैं कल डेफिनेटली कल मैं समाज कल्याण जाऊँगा, वहाँ पूछूंगा कि ये मसला क्यों है और आखिर यूनिवर्सिटी ने कौन से डेटा अपलोड किया, फिर यूनिवर्सिटी में भी बात की जाएगी। इसीलिए प्लीज़ आप मुझे कमेंट बताइए कि अगर आप Awadh university B Ed second year के स्टूडेंट हैं तो आपने इनरोलमेंट नंबर भरा था, यू आई एन भरा था, रोल नंबर भरा था, क्या भरा था, और क्या आपका भी यही आ रहा है या इसके अलावा कुछ आ रहा है? मैं रिपीट कर रहा हूँ कि जिन भी बच्चों का रिजल्ट नॉट डिक्लेयर करके फॉर्म भरा गया था और बाद में उन्होंने करेक्शन करके अपना नंबर्स और मार्क्स अपडेट किया है। मैं उनसे पूछ रहा हूँ कि आपने क्या डाला था यहाँ पे और आपका यहाँ पे स्टेटस क्या आ रहा है। फिर जैसी ही कोई स्थिति होती है मैं आपको बताऊंगा कि इसको सॉल्व कैसे करना है, क्योंकि अभी करेंटली इसका अपडेट हुआ है तो ये इसका आंसर्स किसी को नहीं पता कि ये कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। तो कम से कम जानकारी तो चले कि अपने यूनिवर्सिटीज़ के कितने बच्चों की ये समस्या है और क्या सबका यही आ रहा है, तो फिर यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी रिस्पॉन्सिबल होगी। अगर एक विश्वविद्यालय के सारे बच्चों का यही आ रहा है तो फिर यूनिवर्सिटी स्टैंड ले, फिर आप बात करें स्टूडेंट्स के हक में बात करें, लेकिन खैर कहाँ ही करती है यूनिवर्सिटी। तो एटलीस्ट एक बार कलेक्ट करें डेटा, इसको बड़े स्तर पे उठाया जाएगा, बात ज़रूर किया जाएगा इस मसले पे। तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बताइए कि क्या आपका भी, अगर आपने रिजल्ट नॉट डिक्लेयर से भरा था तो क्या आपका भी स्टेटस यही आ रहा है या इसके अलावा भी कोई स्टेटस आ रहा है, आप प्लीज़ कमेंट बताइए। बाकी जैसी अपडेट होती है आपकी बताया जाएगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।